अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले एक पाव चने लें और उनको मीठे सोडे वाले पानी में छः घंटे के लिए भिगो कर रख दें। आधा चम्मच मीठा सोडा डालें। फिर इस पानी को फेंक कर चनों को धो लें। फिर कुकर में दूसरा पानी डालकर और थोड़ा सा नमक डालकर 20 मिनट के लिए कुकर लगाएं और चनों को गला लें। देखिए चने बिल्कुल नरम हो गए। इस रेसिपी में हमें और किस किस चीज़ की ज़रूरत है, देखिए। अंडे तीन अदद, इनको उबाल लीजिए। नमक एक खाने का चम्मच या इससे थोड़ा कम लीजिए क्योंकि हम चनों में भी नमक डाल चुके हैं। लाल मिर्च एक खाने का चम्मच और धनिया पाउडर एक खाने का चम्मच और पिसा गरम मसाला एक चाय का चम्मच और हल्दी एक चाय का चम्मच। दो खाने के चम्मच लहसुन अदरक पेस्ट और एक खाने का चम्मच कसूरी मेथी। एक लीमू, आप इसमें दो लीमू भी डाल सकती हैं क्योंकि चनों के सालन में लीमू बहुत मज़ा देता है। चार अदद सब्ज़ मिर्चें, दो अदद टमाटर दरमियाने साइज़ के और एक दरमियाने साइज़ की प्याज। इसको बारीक काट लें और धनिया बारीक कटा हुआ थोड़ा सा और एक प्याली कुकिंग ऑयल। अब सबसे पहले पैन में ऑयल डालकर उसमें प्याज डालकर इनको गोल्डन ब्राउन करें। जब प्याज ब्राउन हो जाए तो आप इनको ऑयल से निकाल कर इनको ग्राइंडर वाले जग में डालें। और इसके साथ ही कटे हुए टमाटर भी डालकर दोनों चीज़ों को इकट्ठा ग्राइंड कर लें। अब उसी ऑयल में ग्राइंड किया हुआ पेस्ट डालें और इसमें तमाम पाउडर वाले मसाले डालकर इसको अच्छी तरह भुनें। फिर लीमू के बीज निकालकर लीमू को भी इसके बीच में निचोड़ दें और साथ ही हरी मिर्ची भी डाल दें और इसको खूब अच्छी तरह भून लें। जब मसाला अच्छी तरह भुन जाए तो चनों को उनके पानी समेत इसके बीच में डाल दें। अगर पानी ज़्यादा लगे तो पानी कम कर लें, जितना आप शोरबा रखना चाहते हैं उतना पानी डालें, बाकी पानी फेंक दें। अब इसको थोड़ी देर ढक कर पकाएं। जब शोरबा पकने लगे तो उसमें एक चाय का चम्मच पिसा गरम मसाला डालें और इसके साथ ही धनिया और कसूरी मेथी भी डाल दें। अब अंडों को काट कर इसमें शामिल करें। मज़ेदार anda chany घर पर ही तैयार।